एक समुंदर के अंदर रहती थी एक मचली रानी समेकित बालविकास पर्योजना दुआ रहा है कशियादी गाउं में दो अलग-अलग अंगनवाडी केंद्र दिया गया लेकिन दोनों भावान अभी तक पुरा नहीं हो पाया जिसमें बच्चों और सेविकास आईका को कफी दिकात करना पड़ रहा है यहाँ पर अंगनवाडी केंद्र केतना मिला है अंगनवाडी केंद्र हम लोगो अभी मिला है दो एक पहले मिला है वो भी केवल चट ढ़लाय किया हूआ है और अंदर प्लास्तर नहीं हुआ है, केवल खिड की अधरवाजा लगाया हुआ है, 2008 तक हम लोग अलग से दुसरा घर में हम लोग चलाते थे, अभी 2009 से हम लोग अपना सिंटर सरकारी स्कुल में चलाए, पानी का क्या सुईधा है, हम लोग को पानी का सुईधा तो अभी नह आइज है, हम लोग पानी अपना बच्चा लोको जो सरकारी स्कुल का चपाकल है, उसका यूज करते हैं, आज जो चपाकल हम लोग को मिला है, अभी वो खराब है, यह सब पुसाहर तो अभी तीन महिना शहां की मिला है, अपनी तरफ से हम लोग खिचुडी बच्चालों को किला रहे हैं, हमको भी तक छे महीना से मांधे भी नहीं मिल रहा है। आप सबहुं से अनुरोध है कि चुर्चु पर्खन के बाल विकस पर्योजना पदाधीकारी सुरुजमुनी कुमारी को इन नम्रों पर फोन कर दबाव बनाएं, ताकि दोनों भावन जल्द से जल्द बने और बच्चों को अच्छा सुईधा मिल सके। मैं चुनु हासदा हजारी बग ज्यारखन से इंडिया अनहाट के लिए।